हैं कि भाई मेरा स्कोर नहीं बढ़ रहा है, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी के समथिंग स्कोर बन रहा है, तो वो मैं तैयारी भी काफ़ी कर चुका हूँ और सिलेबस भी मेरा कंप्लीट है। देखो कमी चल रही है, स्कोर क्यों नहीं बढ़ता है? क्योंकि हमारे क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। जो गलत हेलो दोस्तों, मैं सुजीत कुमार और आप देख रहे हैं स्टूडेंट ऑफ RWA। दोस्तों आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो यूपी पुलिस का एग्जाम कब तक होगा और हम यूपी पुलिस की तैयारी कैसे करेंगे, इसके ऊपर बात करूँगा। तो देखो आपका स्कोर कितना था जो इससे पहले जो एग्जाम होगा हुआ था, जो कैंसिल हुआ है, उसमें आपका स्कोर कितना बनना था, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और देखो मेरा जो स्कोर बन रहा था वो मेरे 108 क्वेश्चन बन रहे थे सही, इसके अगर दो से अगर मल्टीप्लाई करें तो इसका 216 स्कोर बन रहा था। हो सकता है कहीं ना कहीं कट ऑफ क्लियर हो जाती आ, फिर, लेकिन इसमें लेकिन इसमें जो स्टूडेंट वो घुस गए थे जिन्होंने पेपर पहले ही देख लिया था और उनके 130, 140, 100 मतलब 150 में से 150 क्वेश्चन ठीक जा रहे थे, तो इस वजह से हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो इसी कारण हमने सबने इकट्ठा होकर इको गार्डन में एक प्रदर्शन किया जिससे पेपर कैंसिल कराया गया। ठीक है, तो अब पेपर जो है आपका, मेरा मानना है कि आपके पास तीन महीने तो प्रॉपर हैं तैयारी करने के लिए। तीन महीने में एक एवरेज स्टूडेंट भी जिसका स्कोर बहुत डाउन था इस बार भी, लगभग 160 170 के पास था, वो भी अगर आज से ही तैयारी करना शुरू करता है तो वो 200 प्लस आराम से कर लेगा स्कोर, क्योंकि तीन महीने बहुत होते हैं तैयारी करने के लिए यूपी पुलिस की। क्योंकि यूपी पुलिस में आपको सिलेबस का पता ही है क्या है। सिलेबस की मैं बात करूँ तो आपका इसमें हिंदी है, रीजनिंग है और आपका जीएस है और मैथ है। मैथ आप देख लीजिएगा, अभी पेपर हुआ है, ज़्यादा दिन तो हुए नहीं है, है ना, उसमें देख लीजिए मैथ किस लेवल का आया था। बहुत ही आसान मैथ था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, ना ज़्यादा कैलकुलेशन थी तो वो डीआई में थी थोड़ी बहुत, बाद बाकी सभी क्वेश्चन ईजी थे, मतलब दो चार क्वेश्चन तो जोड़ प्लस थे, आराम से कर लिए होंगे हर किसी स्टूडेंट ने। और रीजनिंग में पंद्रह से सोलह क्वेश्चन ही जो भाषा वाले थे, अगर आप एक अधिकारी होंगे तो आप क्या करेंगे, ऐसे करके क्वेश्चन थे, वही टफ थे, अदरवाइज रीजनिंग भी बहुत ही आसान पूछी गई थी उसमें। और साथ में बात करूँ जीएस, जीएस भी पिछले जो सन 2018 और 19 में जो जीएस आई थी उसकी अपेक्षा जीएस आसान थी, है ना, आसान थी, हर किसी को लगा हुआ। लेकिन मेरे जो जीएस में 22 से 23 क्वेश्चन सही थे जीएस के, और हिंदी के बत्तीस के समथिंग थे। लेकिन रीजनिंग में इस बार डाउन, मॉक टेस्ट हम देते थे, जब मॉक टेस्ट हम देते थे उसमें रीजनिंग में जो हमारा स्कोर बनता था वो उनचास, पचास, इक्यावन क्वेश्चन के समथिंग रहते थे। लेकिन मैंने एग्जाम में इतना नहीं रहा क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन वो आ गए, उसमें हमने अटैम्प्ट भी किए लेकिन उसमें आ, सही के रेशियो से ज़्यादा गलत का रेशियो ज़्यादा बन रहा था, तो वो क्वेश्चन गलत हुए थे, नेगेटिव भी कटी। तो ऐसे करके तो क्वेश्चन रीजनिंग में पंद्रह क्वेश्चन थोड़े हार्ड पूछे गए थे। वो हार्ड तो नहीं बोलेंगे क्योंकि उनकी तैयारी करी करी नहीं थी हमने। जब किसी चीज़ की हम तैयारी नहीं करते हैं तो वो चीज़ हमें हार्ड भी लगती है, है ना, तो ये चीज़ होती है। अब देखो नया जो स्टूडेंट है जिसका इसको बहुत डाउन जा रहा था, वो अब तैयारी कैसे करे। तैयारी करने के लिए मैं आपको बताता हूँ, देखो मैं जो खुद करता हूँ मैं आपको वही बताऊँगा, ठीक है। देखो मैं फिलहाल में मैंने मैंने मैं तैयारी कर रहा हूँ सन 2021 से। मेरी ट्वेल्थ जो दो हज़ार इक्कीस में हो गई थी, मैं तभी से कंपटीशन में लग गया था। मैंने ऑफलाइन कोचिंग करी तीन महीने, तीन से चार महीने कोचिंग करी थी ऑफलाइन। फिर उसके बाद आपका मैंने ऑनलाइन पे आ गया था। ऑनलाइन मेरा लगभग लगभग मेरा सिलेबस जो है ऑफलाइन में कंप्लीट हो चुका था मैथ, रीजनिंग और हिंदी का, लेकिन मैं जीएस नहीं हो पाया तो वहाँ पे जीएस और साथ ही अब फिर मैंने ऑनलाइन में आ गया। ऑनलाइन में मैंने लिया खाकी बैच अंकित भाटी सर का, ठीक है। अब खाकी बैच से मैंने खूब अच्छे से पढ़ा, उसमें हिंदी भी दोबारा से पढ़ी और फिर नवीन सर की प्रैक्टिस सेट भी लगाता रहा साथ ही साथ, और दीपक भाटी सर की मैथ की प्रैक्टिस सेट भी लगाता रहा साथ ही साथ। अब देखो ग्यारह तारीख से अंकित भाटी सर यानी यूट्यूब चैनल पर ही ग्यारह तारीख से यूट्यूब पर क्लास होने वाली प्रैक्टिस सेट, जिसमें नवीन सर आपको हिंदी पढ़ाएंगे, राहुल तृतीय सर आपको आपका वो मैथ पढ़ाएंगे, और राहुल राहुल शर्मा सर हैं ना वो आपका रीजनिंग पढ़ाएंगे, और जीएस जीएस के लिए सर अजीत सर हैं, मैंने इतना ध्यान नहीं है, सर अजीत सर ही हैं जीएस के लिए, वो प्रैक्टिस सेट कराएंगे। उन आप प्रैक्टिस सेट से जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है, क्योंकि देखो अब समय तो बहुत सारा है, आपने सिलेबस भी कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, है ना, तो सिलेबस आपका कंप्लीट है, आप प्रैक्टिस सेट से जुड़ जुड़ जाइएगा, क्योंकि आपको क्या है कि आपको सभी कॉन्सेप्ट रिवाइज होते रहेंगे, आप उस चीज़ों को भूलेंगे नहीं प्रैक्टिस सेट से, ठीक है, उस प्रैक्टिस सेट से जरूर जुड़िए। मैंने है ना, तो मैंने क्योंकि मैं खुद जुड़ूंगा उनसे, मैं पहले भी सभी किए थे और अब भी करूँगा। हिंदी का तो मैं ज़रूर करूँगा, हिंदी और मैथ का जो राहुल तृतीय सर कराएंगे नौ बजे से, और दस बजे से हिंदी कराएंगे नवीन सर, उन सभी प्रैक्टिस सेट से जुड़ूंगा। और साथ ही मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट की खास बात बताऊँगा, मॉक टेस्ट आप ज़रूर लगाइए, जहाँ से भी मिले आपको मॉक टेस्ट। मेरा मानना है कि आप अभी तो वीकली लगाते रहिए, नवीन सन वो आर डब्ल्यू पे ही अब वीकली शुरू हो जाएंगे, संडे को आया करेगा मॉक टेस्ट का, तो आप उससे जुड़ जाइएगा, ठीक है। आप उससे जुड़ जाओगे तो मॉक टेस्ट से क्या होगा कि आपकी तैयारी की आ, कमियां नज़र आती रहेंगी कि हमें अभी क्या पढ़ना है, है ना, कि हमारे अंदर क्या कमी चल रही है। मान चलो आपने सभी पढ़ ली रखा है और आपको लग रहा है कि मेरे पे अब सब कुछ आता है, मैं क्यों पढ़ूँ, पर आप एक बार मॉक टेस्ट लगा लीजिए भाई, फिर देखिएगा, फिर आप आप तो कह रहे थे कि मुझे सब कुछ आता है, जब मॉक टेस्ट लगाने को बैठे तो आपके वही एक सौ पाँच, एक सौ सौ क्वेश्चन भी सही नहीं हो पा रहे हैं अच्छे से। तो ऐसे करके कमियाँ नज़र आती हैं अपनी। मान चलिए आपने मॉक टेस्ट दिया, आपके हिंदी में अट्ठाईस सत्ताईस क्वेश्चन ही सही हो पा रहे हैं, है ना, तो आठ से दस क्वेश्चन वो गलत हो रहे हैं ना, तो उन गल, गलतियों को पहचानिए, जो गलती होंगी आपकी उन गलतियों पर ज़्यादा वर्क करोगे आपका स्कोर अपने आप बढ़ जाएगा। जो स्टूडेंट कहते हैं कि भाई मेरा स्कोर नहीं बढ़ रहा है, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी के समथिंग स्कोर बन रहा है, तो वो मैं तैयारी भी काफ़ी कर चुका हूँ और सिलेबस भी मेरा कंप्लीट है। देखो कमी चल रही है, स्कोर क्यों नहीं बढ़ता है? क्योंकि हमारे क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। जो गलत हो रहे हैं उन पर ज़्यादा काम कीजिए ना, काम हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी गलतियों पर काम करना है। आप सभी वो स्टूडेंट हैं जो पहले एग्जाम दे चुके हैं, अब दोबारा एग्जाम दोगे यूपी पुलिस का, हो सकता है अगर यही क्लियर हो जाता तो आप सब बाहर, और मान के चलिए आपके एक सौ चालीस, डेढ़ सौ क्वेश्चन बने तो आप तो बाहर होते। तो जो आपको ये मौका मिला है, ठीक है, अगर ये मौका मिला है ना तो इस मौके को जाने मत दीजिए, लग जाइए अच्छे से तैयारी करने में। पेपर कभी भी हो सकता है। अब ये नहीं है कि अब मान, अब दिमाग में अब ये इमेज बैठा ली कि छः सात महीने पेपर नहीं होना, अब ये अब दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि पेपर हो जाएगा। पेपर करवाना आपके हाथ में नहीं है, अगर आपके हाथ में होता तो आप दस, दस दिन में एग्जाम करा लेते। वो जो आयोग चाहेगा तब एग्जाम होगा, महीने में हो, दो महीने में हो, तीन महीने में हो, चार महीने में हो, आप कितना भी दम लगा लीजिए, एग्जाम तभी होगा जब आयोग चाहेगा, ठीक है।
तो इन चीज़ों को अपने दिमाग से निकाल दीजिए, आप बस तैयारी कीजिए, आपका काम है तैयारी करना। आप जैसे जैसे तैयारी कर लोगे आपका स्कोर बढ़ने लगेगा। अगर आप इस इन चीज़ों में फंसे रहे कि एग्ज़ाम अभी नहीं होना, पढ़ लेंगे एक दो महीना पहले पढ़ लेंगे, तो ऐसे मत कीजिएगा बिल्कुल भी कि एग्ज़ाम डेट आ जाएगी तब पढ़ेंगे। देखो सिलेक्शन उसी का होता है जो पहले से तैयारी कर रहा होता है, उसका नहीं होता। चौमासे के कीड़े का, मेढक का सिलेक्शन नहीं होता। जो मान के चलिए एक महीना पंद्रह दिन पहले से तैयारी करने लगते हैं उनका कभी सिलेक्शन नहीं होता। वो वो हल्ला ही काटते हैं फिर कि ये हो जाता वो हो जाता, अगर इतना हो जाता तो वो कर लेते, ऐसे होता है, अन्यथा कुछ नहीं होता। आपको तैयारी करनी पड़ेगी, आप लग जाइए अभी से, मेरा मैं कह रहा हूँ आप अभी से लग जाइए बिल्कुल।